bollywood फ़िल्म इंडस्ट्री में बहुत सारे रिश्ते ऐसे हैं जिनकी आज भी चर्चा होती है। अगर सीधे शब्दों में बोला जाए तो कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा अनोखे हैं, जिनके बारे में आज के समय में बहुत कम लोग जानते हैं। आपको बता दें कि आज के समय में बहुत सारी अभिनेत्रियाँ ऐसी हैं जो bollywood की सबसे खूबसूरत अभिनेत्रियाँ रही है, जिन्होंने फ़िल्मों में काफ़ी नाम कमाया है। लेकिन उनके निजी ज़िंदगी के बारे में बताएँ तो उन्होंने एक ऐसे आदमी से शादी की है जो कि पहले से ही पिता बन चुके हैं। ऐसी ही एक अभिनेत्री kareena kapoor khan है, जिन्होंने दो बच्चों के पिता सैफ अली खान से शादी की है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज से 10 साल पहले सैफ अली खान ने kareena kapoor khan से शादी क्यों करी थी? साल 2012 में सैफ अली खान और kareena kapoor khan शादी के बंधन में बंधे। साल 2012 में kareena kapoor ने अपने से 10 साल बड़े और दो बच्चों के पिता सैफ अली खान से पहले कोर्ट मैरिज करी, फिर रिसेप्शन पार्टी रखी। दोनों कपल को देखकर लग रहा था कि दोनों को अपना प्यार बहुत आसानी से मिल गया होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए इन दोनों के बारे में बड़ी ही बारीकी से जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपको भी kareena kapoor और सैफ अली खान की जोड़ी पसंद है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। हर किसी को यही लगता होगा कि kareena kapoor और सैफ अली खान की शादी बड़े ही आराम से हो गई होगी, लेकिन आपको बता दें इन दोनों को भी प्रेम कहानी के लिए कई इम्तिहान देने पड़े थे। kareena kapoor ने एक इंटरव्यू में बात करते हुए खुद बताया कि सैफ से शादी करने के लिए उन्होंने घर से भागने तक का प्लान बना लिया था। उन्होंने बताया कि हमने अपनी फैमिली को धमकी भी दे दी थी कि अगर हमारी शादी मीडिया का सर्कस बनी तो हम भाग जाएँगे। जी हाँ, उस समय मीडिया को अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए मसालेदार कंटेंट की ज़रूरत होती थी, जिसके बाद उन्होंने कोर्ट मैरिज करके मीडिया को इस बात की जानकारी दी। शादी से पहले करीना ने सैफ के सामने एक शर्त रखी थी। करीना ने इसका खुलासा किया। उन्होंने इंटरव्यू में बात करते हुए कहा कि वो शादी के बाद इंडिपेंडेंट लाइफ जीना चाहती है, इसलिए वो शादी के बाद भी फिल्मों में काम करेंगी और सैफ ने उनकी ये शर्त मान ली। शादी के बाद kareena kapoor कई फिल्मों में भी नजर आई और अपनी दमदार एक्टिंग से जनता के दिलों को भी जीत रही है। जैसा कि आप सभी को पता है कि एक समय में kareena kapoor और शाहिद कपूर के डेटिंग के चर्चे खूब लाइमलाइट में थे और दोनों जल्दी शादी भी करने वाले थे, लेकिन दोनों की लव स्टोरी के बीच में आ गए सैफ अली खान। सैफ से kareena kapoor की मुलाकात टसन फिल्म के सेट पर हुई थी। इसी फिल्म के दौरान दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ने लगी। सैफ और करीना की नज़दीकियां ही शाहिद कपूर और kareena kapoor के ब्रेकअप का कारण बनी। तो दोस्तों, इस बारे में आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ।